हे केशव, तुम्हारे कहे अनुसार्य दीफल, प्रारब्ध ने अपनी मर्दी से देना है, तो फिर प्राणी को कर्म करने की आवशक्ता ही क्या है? कर्म करने की आवश्यक्ता क्या है ये जानने से पहले ये तो जान लो कि प्रारब्द क्या है प्रारब्द कैसे बनती है हे केशब प्रारब्ध क्या है उसे जानने में क्या मुश्किल है ये तो सीरी सी बात है कि जो भगवान की इच्छा है वही मनुश्री का प्रारब्ध होती है नहीं अर्जुन नहीं ये धार्णा सत्य नहीं है क्यों सत्य नहीं है क्योंकि मैं किसी के प्रारद नहीं बनाता ना मैं किसी प्राणी के कर्म अथ्वा कर्म फल के हिसाब में दखल देता हूं इसलिए प्राणी की प्रारब्द बनाने में मेरा कोई हाथ नहीं होता फिर कौन बनाता है प्राणीयों का प्रारब्द प्राणीयों के अपने कर्म अर्थात अर्थात ये कि प्राणी जैसे कर्म करेगा उसका वैसे ही फल पाएगा अच्छे कर्म करेगा तो अच्छा फल मिलेगा और बुरे कर्म करेगा तो बुरा फल पाएगा यही जो प्राणी के अच्छे बुरे कर्मों के अच्छे बुरे फल का हिसाब है इसी को प्रारद्द कहते है अपने पुन्य कर्मों के फलसरोप सुख और अपने पाप कर्मों के फलसरोप दुख प्रानी को इसी जन में या अपने अगले जन में भोगना ही पड़ता है वो टलही सकता इसलिए अकर मरने हुए बिना निरंतर अपने धर्म के अनुसार कर्म करते जाओ और मन में ये पक्का विश्वास रखो कि जिस नियत के साथ तुम कर्म करोगे उसी नियत के अनुसार तुमें फल अवश्च मिलेगा कर्म का ये अटल विधान है इसमें कभी किसी के साथ अन्याय नहीं हो सकता